हलो फ्रेंड्स मैं हुद और मेरे चैनल पर अपका स्वागत है लोडियो में आपके बहुत इफ्यक्टिव मैजिकल फेस्पेक के बारे बताने वाली हूं जिसका अगर एक बार ही प्रयोंगे तो एक बार ही आपको बहुत इचा रियर्द देखने को मिलेगा यानि कि इन्सट जिनकी स्कीन आइल है और ब्लैक है शुआ तक है उपेंट पोर्स की समस्या से परिसान है या डर्क अंडर आंप की समस्या से परिसान है उन सली समस्यां से आपको छुटकार में लेगा क्योंकि इस जो फैस्पेक आपके लिए बेश्ट राइट होने वाला है वीडियो अगर बोलते हैं और इसे मीठा सोडा के नाम से भी जाना जाता है यह आपको ठेको अगर बनाने में काफी इसका प्रयों किया जाता है और मैं आपको बता दू कि बेकिंग सोडा जो है आपके स्कीन से रिलेटेड कोई भी समस्या उसको दूर करने में बहुत ज़्यादा बेकिंग सोडा का पानी में मिक्स करके पैक लगाते हैं तो भी आपको काफी फैयदा मिलता है लेकिन हम इसमें और भी चीज आइट करेंगे सबसे पहले में आपको बता दू कि जो है आपको किसी भी किराने के दुकान पर मिल जाएगा खुला भी मिलता है तो आप इसे की तरह भी काम करता है तो यहां पर आपको क्वांटीटी अपने चेहरे के लिए जितना भी आपको प्रियोग करना है यहां पर जो हम सेकेंड इंग्रेंट करेंगे उसके लिए हमें निम्बू का प्रियों करना है जो निम्बू है आपके चेहरे के लिए बहुत ज्यादा करने कारता है और यहां जो है एक यह निचली खिल रहे हैं यह को बीच करने का माध़ा प्रश tara ने करता है लेकिन यहां फोले को प्रयましょう कि यहां पर जितना इसमें जबारत हो प्रेव कर सकते हैं। तो तोटली आपके डिपेंड करती है इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल ही काड़े होनी चाहिए तो इन दोनों चीजों को पहले आपको अच्छे से मिक्स करना है थार्ड और जो इसमें हम में इंग्रेंट यूज करेंगे उसके लिए आपको यहां पे वाइट तूथ पे जो आपकें अंकी आपकी डार्क है काली है उसको रिमुब करने का उसको साफ करने का काम करता है तो भहत ही जादा कीrent नियुकंप कर लेना है तो अभी जो है मैंने अच्छे तरीकिसे से मिक्स कर लिया और हमारा जो एक बिल्कुल ही रेडी है कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको बताती हूं इसे अपलाई कैसे करना है अपने चेहरे पे सबसे पहले आपको चेहरे पे लगाने से पहले अप कि लोग वाई आपको मसाज करना है इससे क्या होगा कि जो इसमें हमने वेकिंग सोड़ा का प्रियों किया हो दरदरा होता है जो कि तरह काम करता है जब आप इसे रफ करेंगे मसाज करेंगे तो जितने भी डेडि स्कीन होगी रिंकल चूरियों की समस्या होगी और जहां तक मैंने स्पैक को लगा था वहां तक काफी ब्राइट दिखाई दे रही है और मैं आपको बता दू कि तुरंथ ही रिजल्ट देता है जब आप इसका प्रियुप करेंगे तो आपके इसकी काफी साफ दिखाई देगी जो भी डर्ट गंदगी मैल होगी आपके स्कीन स दिखाई देगी तो बहुत इफेक्टिव फेस्पैक है आप इसे जरू ट्राइब कीजिएगा अगर आप इसे वीक में कम से कम दो से तीन बार भी प्रियुप करते हैं तो इससे वीडियो को लाइक कीजिएगा ज़दा सेर कीजिएगा और एसी और भी आची-ची होम रेमे झाल